सो Watch Primia जो है बोट की तरफ से वो थोड़े दिनों पहले लॉन्च हुए थे। मेरे पास एक यूनिट है एंड इसको मैं काफ़ी दिनों से यूज़ कर रहा हूँ। सो, आपको बताने वाला हूँ whether you should invest your money on these और not by the end of this video. ठीक है, सबसे पहले इसकी प्राइस बता देता हूँ, मतलब किस प्राइस पॉइंट पे अभी आपको ये वॉच मिल सकती है। लॉन्च प्राइस इसकी थी चार हज़ार रुपये के आसपास, मतलब थ्री ट्रिपल नाइन। एंड अभी मतलब वन थाउजेंड स्टॉक्स के बाद ये कंडीशन थी कि ये साढ़े चार हज़ार रुपये में मिलेगी आपको। तो शायद अभी साढ़े चार हज़ार रुपये में मिल रही हो। best buying link मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, जाके प्राइजेस एक बार चेक कर लेना। एंड अगर आपको ये वॉच पसंद आती है तो आप best buying लिंक्स के थ्रू परचेज भी कर सकते हो। सबसे पहले कुछ फीचर्स आपको बता देता हूँ। सबसे पहली चीज़ I P sixty seven water and dust resistance के साथ आता है, जो काफ़ी अच्छी I P rating है बेसिकली। सो बेसिकली बोलूँगा आप नहा भी सकते हो इसको पहन के, ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। एंड उसके बाद आपको फर्दर ये बताना चाहूँगा, इसमें जो स्ट्रैप मिलता है वो लेदर का आता है out of the box, but आप थर्ड पार्टी स्ट्रैप्स भी यूज़ कर सकते हो इसके साथ, आपके ऊपर है कम्प्लीटली। प्लस आपको बताना चाहूँगा ओवरऑल लुक एंड फील काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है। यहाँ पे मैंने अभी पहन रखी है, ये ब्लू वेरिएंट वाली है, मतलब ब्लू लेदर स्ट्रैप के साथ आती है। इसका एक ब्लैक वाला वेरिएंट भी है, आप उसको भी चेकआउट कर सकते हो। ठीक है, सो जल्दी से अनबॉक्सिंग करते हैं एंड आपको बाकी का पूरा रिव्यू मैं बताता हूँ। ठीक है, so let's dive into the unboxing. So जैसे आप बॉक्स को अनबॉक्स करोगे, सबसे पहले आपको आपकी वॉच दिखाई देती है, देन आपको एक मैग्नेटिक केबल मिल जाती है फॉर चार्जिंग, कुछ पेपर वर्क्स मिलते हैं जिसमें वारंटी भी है, सो फेंकना मत। अब डायरेक्टली बात करते हैं बिल्ड क्वालिटी एंड डिज़ाइन के बारे में। मेटल एंड लेदर का इस्तेमाल किया गया और भाई काफ़ी एलिगेंट दिखती है वॉच। 1.39 इंचेस का इसमें AMOLED display है जिसका रेजोल्यूशन 454 बाय 454 का है। नीचे यहाँ पे SpO2 रीडर है एंड ऊपर की तरफ हल्का सा आप देख सकते हो स्पीकर भी है एंड साइड अपर यहाँ पे आपको एक छोटा सा MIC देखने के लिए मिल जाता है। एंड ट्रस्ट मी, इस MIC के थ्रू आप कॉल आराम से कर सकते हो, लाइक इंडोर्स में तो ईजिली कर सकते हो, आउटडोर्स में इतने अच्छे से कॉल नहीं हो पाती है for obvious reasons, but indoors में आप ईजिली इस वॉच के थ्रू कॉल्स अटेंड कर सकते हो। ठीक है, सो अगर डिस्प्ले की बात करूँ यहाँ पे सबसे पहले तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया मुझे। सबसे पहला रीज़न तो AMOLED है, जिसकी वजह से ब्लैक्स ज़्यादा डीप हैं एंड कलर काफ़ी ज़्यादा वाइब्रेंट और पंची हैं। काफ़ी ज़्यादा शार्प इसकी डिस्प्ले आपको मिल जाती है, जिसकी वजह से ओवरऑल जो छोटे-मोटे टेक्स्ट वगैरह हैं, कुछ इमेजेस हैं, वो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्टल क्लियर एंड शार्प नज़र आती है। I just love that thing about this watch. Plus आपको एक वॉइस असिस्टेंस भी मिलता है, बेसिकली आपके फ़ोन का जो असिस्टेंट है उसको यूज़ करेगा, लाइक गूगल असिस्टेंट हो या फिर सिरी हो। एंड आप इस असिस्टेंट को यूज़ करके बहुत सारी चीज़ों के बारे में पता लगा सकते हो डायरेक्टली अपने वॉच में पूछ के। Like you can ask about the president, prime minister and even ask your assistant to play a song. Can you please tell me who is the Prime Minister of India?
Narendra Modi is the Prime Minister of India.
Who has won the maximum gold medals in Olympic?
In Olympics history, the athlete with the most gold medals is Michael Phelps from the United States with 23. Find more info on Olympics.com.
But हाँ, ये जो वॉइस असिस्टेंट है इसको एक्टिवेट करने के लिए आपको आपके फ़ोन के साथ कनेक्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बिना उसके ये हो नहीं सकता, पॉसिबल नहीं है। प्लस आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन भी मिल जाता है, which is definitely a good feature to have. Then आप अपर क्राउन को प्रेस कर सकते हो and you can browse through many options. ठीक है, आपको अलार्म वगैरह मिल जाता है, SpO2 रीडर मिल जाता है, हार्ट रेट रीडर मिल जाता है, आपको स्केड्यूल मिल जाता है, आपको फ़ोन लॉग्स मिल जाते हैं। ऑलमोस्ट बहुत सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं जो आप बेसिकली इस वॉच के थ्रू कंट्रोल कर सकते हो। नीचे वाला जो क्राउन है उसको जब आप प्रेस करोगे then you can browse through activity list like running, walking, football, badminton, cycling and many more. Basically 11 activities mode मिल जाते हैं। अच्छी चीज़ मेरे को ये लगती है इसमें कि कोई भी फालतू के मोड्स नहीं दिए गए हैं जो मतलब बाकी सारे वॉचेस में आते हैं, बहुत सारे मोड्स आ जाते हैं, सो वो ज़्यादा कंफ्यूजिंग होते हैं। इसमें जितने भी मोड्स दिए गए हैं like 95% of us are going to use any one और टू ऑफ दोज एक्टिविटीज़। ठीक है, सो ये चीज़ मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। प्लस इसमें जो आपको कॉलिंग फीचर मिलता है, you can directly answer calls and make calls from this device, which is quite handy, and the speaker and the mic works really well. इसमें काफ़ी सारे फीचर्स हैं, like you can control music of your phone, like play, pause और चेंज द ट्रैक। प्लस आप वॉल्यूम को भी ऊपर नीचे कर सकते हो। प्लस उसके बाद इसमें आपको कुछ और फीचर्स भी मिल जाते हैं, like sleep tracker, obviously you can track your sleep. उसके बाद हार्ट रेट भी आप चेक कर सकते हो जो कि काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेट रिजल्ट्स देता है। You can see all the notifications of your smartphone, मतलब व्हाट्सएप के मैसेजेस आ गए, कोई कॉल कर रहा है, एसएमएस आ रहा है आपको, इंस्टाग्राम का कोई भी टेक्स्ट है या फिर कोई नोटिफिकेशन है, जीमेल का कोई नोटिफिकेशन है, इन सारी नोटिफिकेशन को आप अपने वॉच के थ्रू देख सकते हो, रीड भी कर सकते हो, बट हाँ रिप्लाई नहीं दे सकते हो। सो, इतने सारे जो फीचर्स हैं इसमें, डेफिनेटली बैटरी बैकअप तो ज़्यादा चाहिए होगी। सो ये बैटरी बैकअप बेसिकली कितना देती है, मतलब ये जो वॉच है सिंगल चार्ज में आपको कितनी देर की बैटरी बैकअप प्रोवाइड करती है। कंपनी क्लेम करती है कि आप अगर ब्लूटूथ कॉलिंग के साथ इसको यूज़ करते हो लगातार तो 48 आवर्स तक का आपको बैटरी बैकअप मिलेगा एंड विदाउट ब्लूटूथ कॉलिंग आपको 7 डेज तक का बैटरी बैकअप मिलेगा। मैं इस वॉच को काफ़ी दिनों से यूज़ कर रहा हूँ, सो मेरे यूज़ के दौरान आई नोटिस्ड अगर मैं ब्लूटूथ कॉलिंग एक्टिवेट करता हूँ तो मुझे ऑलमोस्ट 42 आवर्स से 44 आवर्स तक का बैटरी बैकअप मिल जाता है एंड नॉर्मल यूज़ में विदाउट ब्लूटूथ कॉलिंग मुझे ऑलमोस्ट सिक्स एंड हाफ डे का बैटरी बैकअप मिलता है, which is almost accurate. And plus यही बोलना चाहूँगा, जो बैटरी बैकअप वाली चीज़ें होती हैं ये काफ़ी ज़्यादा आप पे निर्भर करती है, आप पे डिपेंडेंट होती है कि आप किस तरीके से यूज़ करोगे, कौन सी ब्राइटनेस पे यूज़ करोगे। सो ऐसा भी हो सकता है कि आप अगर एकदम ऑप्टिमाइजली इसको यूज़ करो देन शायद आपको ज़्यादा बैटरी बैकअप मिले। सो ये जो वॉच है डेफिनेटली एक ऐप के साथ आता होगा।
So there is an app called Crest. So basically इस ऐप के through you can see all your readings, मतलब heart rate की रीडिंग, SpO2 के level, step counts and many more. Then you can add friends to compare your scores with. Then you can tweak few settings, plus you can also change watch faces. इस ऐप में आपको 100 से भी ज़्यादा वॉच फेसेस मिल सकते हैं जिसको आप डाउनलोड कर सकते हो। प्लस इस वॉच में आप आपकी गैलरी से कोई भी पिक उठा के, मतलब चूज़ करके उसको बैकग्राउंड में सेट कर सकते हो and you can use it as your wallpaper on this watch. So that is also quite good and आपको बहुत ही ज़्यादा मतलब कस्टमाइजेशन का ऑप्शन भी दे देता है ये क्रेस्ट ऐप। मुझे ये ऐप काफ़ी ज़्यादा पसंद आया एंड इस ऐप के थ्रू आप आपके कॉन्टैक्ट्स भी सिंक कर सकते हो आपके वॉच में। सो आपको एक फ़ोन बुक भी मिल जाती है। So you can use that while making calls. So दोस्तों आखिर में यही बोलना चाहूँगा, बेसिकली कंक्लूड करना चाहूँगा कि आप 4000 में ख़रीदो इसको या 4500 में ख़रीदो, ये वॉच काफ़ी ज़्यादा हैंडी है, दिखती बहुत अच्छी है, प्लस आपको काफ़ी सारे फीचर्स मिल जाते हैं and that too useful feature मिलते हैं। बहुत सारे वॉचेस ऐसे आते हैं जिसमें बहुत सारे आपको एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जाते हैं जो शायद आप डे टू डे लाइफ में कभी यूज़ भी ना करो। इनमें ऐसा कोई भी तामझाम मौजूद नहीं है, बहुत ही ईजी टू यूज़ वॉच है। प्लस इसका जो टच रेस्पॉन्स है स्क्रीन का वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा, डिस्प्ले तो है ही कमाल का एंड ओवरऑल जो लुक्स है वो बहुत ही ज़्यादा एलिगेंट है। मेटल एंड लेदर का परफेक्ट इस्तेमाल किया गया, परफेक्ट कॉम्बिनेशन है जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा रिच लुक प्रोवाइड करती है। सो आई वुड से कि डेफिनेटली इस वॉच को आप खरीद सकते हो and you will be very happy to use this watch. And दोस्तों एक और चीज़ आपको बताना चाहूँगा, iOS 13 and above plus Android 7 and above के लिए ये वॉच है, मतलब ये कंपैटिबल है, उससे लोअर वर्जन के लिए ये कंपैटिबल नहीं होगी। एंड एक और चीज़, इसको कम्प्लीटली चार्ज करने में आपको 2.5 से 3 घंटे लग जाते हैं। सो ये चीज़ मैं बताना भूल गया था वीडियो के दौरान, सो अभी बता रहा हूँ। एंड यही था पूरा रिव्यू। आई होप आप लोगों को रिव्यू पसंद आया होगा। सो ये पहला वॉच रिव्यू आप बोल सकते हो। इससे पहले बहुत पहले मैंने एक वॉच का रिव्यू किया था, that was basically a fitness band, but ये एक प्रॉपर स्मार्ट वॉच का रिव्यू है। सो आप मेरे को बताना कि आपको रिव्यू कैसा लगा एंड अगर आपका फर्दर कोई भी सवाल या सुझाव है आप कमेंट कर सकते हो, आपके कमेंट्स का मैं रिप्लाई दे दूंगा। एंड अगर आप नए हो तो please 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 consider subscribing. मैं मिलता हूँ फर्दर आपको अगले वीडियो में। Until then, over and out.